हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज हम आपके लिए बनाने जा रहे हैं दही भल्ले। सबसे पहले मैंने दाल ली है उड़द की और थोड़ी मूंग की दाल, एक बड़ी कटोरी चम वो लिया है। अब मैं पीसने जा रही हूँ दाल को। दाल को अच्छी तरह पीस लेना है। थोड़ा सा पानी डालेंगे हल्का सा, जिससे अच्छी तरह दाल हमारी पिस जाएगी। देखिए दाल पिस चुकी है। इसको महीन पीसना है दाल को। और मैं इसमें डाल रही हूँ हींग, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च और थोड़ा सा डालेंगे इसमें नमक। और इस तरह अच्छे से इसको दाल को फेंटेंगे। इस तरह आपको अच्छे से मिलाना है। अच्छे से फेंट फेंटेंगे, दही भल्ले हमारे अच्छे फूल के तैयार होंगे। और इसको थोड़ी देर के लिए रख देंगे, दस मिनट के लिए। तब तक हम अपना दही तैयार कर लेते हैं। दही को इस तरह अच्छे से फोड़ लेंगे और इसमें थोड़ा हल्का सा पानी डालेंगे, क्योंकि दही हमारा बहुत गाढ़ा है। ज़्यादा पतला भी नहीं रखना, गाढ़ा ही दही रखना है, लेकिन ज़्यादा भी ना हो, इसलिए थोड़ा पानी डालेंगे। और इस थोड़ा मैं सरसों का तेल गरम कर रही हूँ। और इसमें तब तक हमारा तेल गरम हो गया है। इसमें डालेंगे थोड़ी सी हींग, जिसमें तड़का लगाएंगे, इसकी खुशबू अच्छी आएगी। और देखिए मैंने कढ़ाई रखी है, मैं सरसों के तेल में दही भल्लों को सेकूँगी। तेल अच्छे से गर्म हो जाए। तेल हमारा गर्म हो गया है, मैं दही भल्ले बना रही हूँ। तेज़ आंच में सेकेंगे। इस तरह सारे दही बड़े डाल देंगे। होली में सभी को दही बड़े अच्छे लगते हैं।
और इसको बीच में चलाएंगे। गोल्डन ब्राउन होने तक इसको पकाएंगे। और इसको पलट देना है। थोड़ा गैस मैंने धीमी कर ली है, जिससे हमारे दही भल्ले अच्छे से पक जाएं। देखिए गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं और एक प्लेट में निकाल लेंगे। इस तरह सारे दही बड़े बना लेंगे। और एक बाउल में पानी लिया है मैंने और इसमें दही भल्लों को डालेंगे। इससे दही भल्ले सॉफ्ट बनेंगे और इसका जो ऑयल है वो भी थोड़ा निकल जाएगा। देखिए दही भल्ले हमारे फूल चुके हैं। इनको हथेलियों से पानी इसका निकाल के दही में डालेंगे, जो मैंने दही तैयार कर रखा है। इस तरह सारे दही भल्ले इसमें डाल देंगे। हल्के हाथों से दबाना है। देखिए दही भल्ले कितने फूल रखे हैं। इस तरह मैंने सारे दही बड़े बना लिए हैं और मैं एक प्लेट में निकालूंगी दही भल्ले। आप जितने चाहें प्लेट में निकाल के रख सकते हैं। एक तरफ मैंने हरी चटनी बना रखी है। देखिए दही भल्ले हमारे बन के तैयार हो गए हैं। इसमें थोड़ा दही और डाल देंगे। इसमें और दही मैंने एक चम्मच डाल दिया है। और इसमें डालेंगे काला नमक, क्योंकि पहले मैंने दही में नमक नहीं डाला है। दही में नमक डालने से दही खट्टा ज़्यादा हो जाता है, इसलिए नमक बाद के डालेंगे। और इसमें डालेंगे भुना जीरा। इसके बाद डालेंगे इसमें जो चटनी मैंने बना के रखी हुई है, अब लाल मिर्च डाल रही हूँ मैं।
और इसमें डालेंगे लाल चटनी जो इमली की बनाई हुई मैंने। इस तरह चटनी डाल देंगे। आपको जितना मीठा पसंद हो आप उतना डाल सकते हैं। और इसमें डालेंगे हरी चटनी। और मैंने थोड़े अनार के दाने लिए हैं, उसको भी डालेंगे। एक चम्मच और डालेंगे चटनी को। और इसमें डालेंगे अनार दाने। इससे दही भल्लों का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। देखिए हमारे दही भल्ले बन के तैयार हैं। अगर आपको अच्छे लगे तो घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा और लाइक कीजिए और बन उसके बाद हम कमेंट करिएगा। देखिए हमारे दही भल्ले कितने अच्छे फूल के सॉफ्ट बने हुए हैं। इस तरह आप घर में आसान से दही भल्ले बना सकते हैं। अगर हमारे दही भल्ले अच्छे लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली Recipe के साथ।